हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज आप देख ही रहे होंगे, हमने ढोकला बनाया और ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना था दोस्तों, बस बता ही सकते हैं। यकीन मानिए बहुत टेस्टी बना था ये। और ये इतना कम दिख रहा है ना आपको, ये मेरे बेटे ने गरम गरम ही खा लिया, इसलिए आपको कम कम दिख रहा है। तो ये ठंडा होने के बाद बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा, गर्म में बहुत अच्छा बना था, लग रहा था मतलब बना हुआ, खाने में बहुत स्वादिष्ट था। तो चलिए दोस्तों बनाना शुरू करते हैं। मैंने एक एक कटोरी ले लिया, इसी से मैं डालूँगी सारा सब कुछ। एक एक कटोरी बेसन ले लिया मैंने और इसको छान लेंगे। ये छानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, ये एक सीक्रेट होता है ढोकले का स्पॉन्जी बनाने का। अगर छानेंगे नहीं तो ढोकला स्पॉन्जी नहीं बनेगा, तो ये छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो छान के हम ले लेंगे बेसन को। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं कि कितना बनाना है, लेकिन एक नाप से ले, कटोरी कप जो भी आपके पास है उसी को एक सेट कर ले, उसी से सारी चीज़ डालेंगे नाप के। और इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा ताम झाम है, बहुत ज़्यादा चीज़ें चाहिए। बिल्कुल सिंपल तरीके से तीन चार चीज़ों से ये बन के तैयार हो जाएगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरी देखना, पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि आप तक हमारी वीडियो पहुंचती रहे। देखिए हमने कटोरी में डाल लिया है बेसन को और इसमें थोड़ा नमक डालेंगे, बहुत ज़्यादा नमक ना डालें, वैसे आप टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, पर कम ही डालें। और बिल्कुल दो पिंच, बिल्कुल बहुत कम हल्दी डालें। ज़्यादा हल्दी डालेंगे तो जगह जगह लाल लाल स्पॉट से पड़ जाएंगे इस पर। और इसको थोड़ा मिला लेंगे। और ये हमने लस्सी ली है, ये गांव की लस्सी है, गांव से आई थी हमारे पास, घर की लस्सी है बिल्कुल। तो ये जितना हमने बेसन लिया था उतनी हम लस्सी लेंगे और इसको मिला लेंगे अच्छे से, लम्स नहीं रहने चाहिए इसमें। और एक और सीक्रेट है कि इसको हम एक ही डायरेक्शन में फेंटेंगे, बार बार डायरेक्शन चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें हवा भरनी होती है तो वो जो हवा ना फिर उल्टा सीधा करने से निकल जाती है। तो एक ही डायरेक्शन में इसको घुमाते जाएंगे और इसको पाँच मिनट कम से कम फेंटें, दो चार सेकंड ज़्यादा ही भले करो लेकिन कम नहीं करना है। ये मैं थोड़ी सी लस्सी और लूँगी, मैंने कटोरी को दबा दबा के भर लिया था। और अगर कम पड़ेगा, ये बेसन थोड़ा लूज हो जाएगा तो इसमें थोड़ा हम बेसन डाल सकते हैं, सूखा बेसन मिला सकते हैं। तो लस्सी और बेसन हमने मिला लिया। अब इसको पाँच मिनट के लिए कम से कम फेंटेंगे। हमने बेसन को फेंट लिया था और उसको ढक के रख दिया। और आप कम से कम इसको आधा घंटे के लिए रख दें, अगर जल्दी नहीं है तो, नहीं तो कम से कम पंद्रह बीस मिनट तो रख ही दें, आधा घंटा से ज़्यादा भी रख सकते हो। पंद्रह बीस मिनट के बाद इसमें हमने तैयारी की आगे की। एक भगोना ले लिया है, उसमें पानी डाल लिया मैंने दो गिलास और एक स्टैंड रख दिया है।
पानी हमारा गर्म हो रहा है, जब तक हम आगे की तैयारी करते हैं। प्लेट ढक दिया मैंने इस भगोने पे। एक ये छोटा दूसरा भगोना ले लिया और उसको मैंने ग्रीस कर लिया घी से। आप घी, तेल, ऑयल जो भी लगाना चाहे वो लगा सकते हैं। ये हमने, ये मेरा कम से कम पैंतीस से चालीस मिनट रखा रह गया था। मैं फ़ोन पे बातें करने लगी तो मेरा ज़्यादा देर रखा रह गया। वैसे मेरे बेटे को इतनी जल्दी थी कि मम्मा बिल्कुल दस पंद्रह मिनट में ही बना देना। मैंने कहा ठीक है बेटा, लेकिन ये पैंतीस चालीस मिनट रखा रहा मेरा बेसन घुला हुआ। अब इसमें मैंने थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाला है और एक ईनो का ये ऐसे डाला है और इस पर हल्का सा पानी डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा और इसको फेंट लेंगे थोड़ा, बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना है, इसको मिक्स करना है बस। दोस्तों वीडियो को पूरी देखा करें, पसंद आए तो लाइक ज़रूर किया करें। आपके एक लाइक से बहुत मोटिवेशन मिलता है और बहुत सपोर्ट मिलता है और नई नई रेसिपी बनाने का मन करता है। ये देखिए हमारा बिल्कुल फूल के कितना हो गया है बेसन और अब इसको अच्छे से पहुँच देंगे। और ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है इसमें, इसको फटाफट मिक्स करके और ट्रांसफ़र कर देंगे भगोने में जो हमने ग्रीस किया था उसमें। और जब तक हमारा पानी भी उबल के तैयार हो जाता है, इतना टाइम तो लग ही जाता है, दो तीन मिनट में पानी भी उबल जाता है। तो इसको पोंछ लेंगे, थोड़ा भगोने के टैप करेंगे और उबलते हुए पानी के उसमें रख देंगे, ढक देंगे ऊपर से। और पंद्रह सोलह मिनट तो बिल्कुल छेड़ना नहीं है, मैंने सोलह मिनट के बाद देखा था इसको। वो गैस पे भी डिपेंड करता है और कई बार बैटर पे भी डिपेंड करता है, ज़्यादा गाढ़ा है या पतला है। तो एकदम क्लियर आया मेरा, बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ। इसको रख देंगे एक साइड में, जाली ढक देंगे ताकि कुछ गिरे ना और ठंडा भी हो जाइए। और हमने कढ़ाई ले ली, कढ़ाई में थोड़ा तेल डाल लिया है, इसमें थोड़ा नमक डालेंगे। मैंने सरसों का तेल लिया, आप रिफाइंड ऑयल घी वगैरह ले सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा नमक डाला और राई डाली और छः सात हरी मिर्च को मैंने काट लिया था बीच में से काट के, चीरा लगा के, और एक मिर्च में से मतलब चार पार्ट कर लिए थे मैंने। और मेरे पास नींबू नहीं था, मेरे पास नींबू का रस रखा था जमा हुआ, वो मैंने डाल दिया इसमें। और तीन चम्मच मैं चीनी डालूँगी, आप अपने हिसाब से चीनी डाल लें इसमें जितना मीठा खाना चाहते हैं, क्योंकि ढोकले में भी हमने चीनी नहीं डाली थी, नमक ही नमक डाला था, तो इसलिए मैंने इसमें थोड़ी ज़्यादा चीनी डाली है। और थोड़ा सा नमक डाला और एक गिलास भर के ये पानी डाल देंगे, आधा लीटर का तो होगा ही गिलास। इसको उबलने देंगे। थोड़ा मैंने सूखा हुआ हरा धनिया डाला है और करी पत्ता है तो आप करी पत्ता ज़रूर डालें, मेरे पास करी पत्ता नहीं है तो मैंने धनिया डाल दिया था। और ये पंद्रह बीस मिनट के बाद ठंडा हो जाए जब ही निकालें।
देखिए अभी गरम गरम कितना स्पॉन्जी है और ये ठंडा होने के बाद बहुत ज़्यादा जालीदार और बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी हो जाता है। ये पानी भी हमारा उबल के तैयार हो गया है। इसको गाढ़ा वाड़ा कुछ नहीं करना है, बस ऐसे ही उबाल लेना है, चीनी अच्छे से घुल जाए, बस उसी में ही तैयार हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल मेरे बेटे को सब्र नहीं हो रहा है तो मैं इसको गर्म को ही काट रही हूँ, लेकिन ठंडा होने दे इसको, जितना ज़्यादा टाइम दे सकते हैं, आधा घंटा, बीस मिनट, पच्चीस मिनट तो उतना टाइम दें। बहुत स्पॉन्जी बनाइए, काटते हुए भी आपको लग ही रहा होगा, दिख रहा होगा कितना स्पॉन्जी है। देखो कितनी अच्छी जाली बन के तैयार हुई है इसमें। और ठंडा होने के बाद तो बहुत ज़्यादा अच्छी जाली बन जाती है इसमें। भाप निकलती हुई दिख रही होंगी आपको, कितनी ज़्यादा भाप निकल रही है। देखिए कितना ज़्यादा स्पॉन्जी है। मैं इसको दबा रही हूँ और ये फिर वापस अपनी शेप में आ जा रहा है। इतना ज़्यादा स्पॉन्जी बना और ये तो एकदम गर्म है, ठंडा होने के बाद तो बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी हो जाता है ये। इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और उसके ऊपर पानी डालेंगे। ये खूब सारा पानी पी के और फूल के हेल्दी हो जाएगा। देखिए मैंने तीन चमची पानी डाल दिया है इसके ऊपर। सारा पानी साथ साथ सोख रहा है, बिल्कुल भी प्लेट में पानी नहीं जा रहा है। अभी मैं इस पर आधा पानी डाल के थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख दूँगी। बच्चों को सब्र ही नहीं हो रहा है बिल्कुल, गर्म कोई खाने को हो रहे हो तो मैं थोड़ी देर इसको फ्रिज में रखूँगी गर्म गर्म कोई, ताकि जल्दी ठंडा हो जाए और इनको खाने को मिल जाए। देखिए दोस्तों थोड़ी सी देर में फिर निकाल रहा है मेरा बेटा इसको, और इस पर मैंने और पानी डाल दिया। देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है, बहुत सॉफ्ट और बहुत स्पॉन्जी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार है। तो बनाते रहिए दोस्तों, खाते रहिए। बाय दोस्तों।